Subscribe the channel and press the bell icon for upcoming videos. Hello friends, welcome to my channel Pharmacology Concepts by Rajesh Choudhary. तो आज इस वीडियो पे हम बात करने वाले हैं literature review के बारे में, how to write a literature review by using the AI tools. तो मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं literature review. मैं आपको पहले से ये बता दूं कि ये topic how to write a review article नहीं है। हम इस टॉपिक पे रिव्यू आर्टिकल कैसे लिखते हैं उसके बारे में डिस्कस नहीं करने वाले। हम डिस्कस करने वाले हैं मेनली कि literature review होता क्या है और literature review कैसे लिखते हैं हम अपने एम फार्म थीसिस पे या आपकी पीजी थीसिस पे या पीएचडी थीसिस पे या आपके प्रेजेंटेशन पे। क्या उसके बेसिक कंटेंट होते हैं, क्या उसके बेसिक स्ट्रक्चर होते हैं और किस तरीके से उसको अरेंज करते हैं, वो हम सीखने वाले हैं। और हम इसमें ai tools का भी यूज़ करेंगे जो कि बहुत ही यूज़फुल है। आप इजी तरीके से, बहुत ही लो एफर्ट से अच्छे आर्टिकल्स को एक तरीके से रिव्यू कर सकते हैं बहुत ही इजी वे पे। आप जब इसको पूरा देखेंगे वीडियो को तो आपको बहुत ही मज़ा आने वाला है, क्योंकि आप बहुत कुछ सीखने वाले हैं अगर आपने पहले भी, पहले कभी ai tools का यूज़ नहीं किया है तो। इसके पिछले वीडियो में मैंने already how to write a research paper topic से वीडियो बना चुका हूँ। डिटेल्ड कैसे उसका प्रोसेस होता है, क्या कनेक्ट होते हैं, उसके बारे में हमने डिस्कस कर चुके हैं, तो उस वीडियो को जाके जरूर देख सकते हैं। जो लिंक है मैं अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे दे दूंगा। तो बात करें हम लोग पहले literature review की, तो literature review आपके पूरे रिसर्च जर्नी का मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट है। जब आप रिसर्च कर रहे होते हैं तो आपके रिसर्च जर्नी के हर एक स्टेप पे, चाहे इंट्रोडक्शन हो, चाहे आपके मेथोडोलॉजी हो, ड्रग सिलेक्शन हो, या रिजल्ट्स हो, या डिस्कशन हो, सब सेक्शन पे आपको literature review हेल्प करेगा। तो यूँ कहें कि अगर आपकी जो मंजिल है रिसर्च में आपको पता नहीं है तो एक तरीके से गूगल मैप की तरह काम करता है। ये आपको एक डायरेक्शन, एक पाथ प्रोवाइड करता है अपने रिसर्च जर्नी को कंप्लीट करने के लिए। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो चलिए टॉपिक को शुरू करते हैं। सो टॉपिक हमारा है how to write a literature review with the help of AI tools. तो AI tools के बारे में पहले बाद में बात करेंगे, पहले जो बेसिक स्किल्स हैं, इंपॉर्टेंट consideration है, उसके बारे में देख लेते हैं। तो बात करें हम लोग इंपॉर्टेंट consideration की, तो फर्स्ट हमारा है literature survey by using specific keyword. जब आप literature survey कर रहे होते हैं, आपके गूगल्स में हो, आपके पबमेड में हो, आपके जो साइंस डायरेक्ट में हो, या आपके कोई भी, अ, सर्च इंजन में, तो कीवर्ड्स बहुत ही इंपॉर्टेंट है। बिना कीवर्ड्स के आप सही आपके आर्टिकल्स तक नहीं पहुंच सकते। तो आप जितने भी कीवर्ड्स आपके रिसर्च में यूज होते हैं, जो आपका चाहिए क्या आपको, उस कीवर्ड से आप सर्च कीजिए ताकि आपको जल्दी और इफेक्टिव रिसर्च आर्टिकल मिल सके। सेकेंड स्टेप्स है हमारा organise your literature in different categories. जब आप लिटरेचर, अ, पढ़ते हैं, डाउनलोड्स करते हैं। डाउनलोड करने के बाद एक पहला स्टेप्स हैं कि आप उस पर हाईलाइट कीजिए कि कौन सा पार्ट इसमें इंपॉर्टेंट है, प्लस उस लिटरेचर को रीनेम कीजिए उसके आपके ऑथर नेम और ईयर के साथ, और क्या उसके बेसिक कंटेंट होंगे वो। उसके अलावा हर एक कैटेगरी के आपका जो टॉपिक ब्रॉड होगा ना, तो उस ब्रॉड टॉपिक पे मल्टीपल आपके एरिया होंगे, ड्रग के बारे में, डिसीज़ के बारे में, मेथड के बारे में, पैरामीटर्स के बारे में, है ना। तो उन हर एक जो कैटेगरीज हैं उनके हिसाब से आप फोल्डर अरेंज कीजिए, डाटा अरेंज कीजिए, डेटा को प्रॉपरली मैनेज कीजिए, तो आपको सही तरीके से चीज़ें जो हैं मिलेंगी। ठीक है, नेक्स्ट हमारा है राइट द फाइंडिंग और लिटरेचर इन क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर। आप क्रोनोलॉजिकल वे पे, मतलब आप हिस्ट्री लिखिए एक तरीके से कि आप स्टार्टिंग जब उस, उस एरिया पे काम करना लोग शुरू किए तो किस तरीके से काम करते थे और धीरे धीरे कैसे वो आपके काम जो है एडवांसमेंट लेवल पे आ गया। जैसे ही बात करें हम लोग literature review की ही, तो literature review पहले के ज़माने पे ये बहुत ही टाइम कंज्यूमिंग प्रोसेस था। घंटों आपको लाइब्रेरी में जा जाके वहाँ से जो बुक्स आपके स्टैंडर्ड बुक्स हैं, रेफरेंस बुक्स हैं, उनसे जो आपके लाइब्रेरी में अवेलेबल जर्नल्स हैं उनसे, या फिर जो आपके literature review के लिए हम जब एम फार्म कर रहे थे हमारे ज़माने पे, या 2012 की या 10 की बात करें उस उस दिन पे, तो हम लोग बहुत सारे आर्टिकल्स जो हमको इजीली गूगल पे अवेलेबल नहीं थे, क्योंकि उस समय जो आपका साइंस डायरेक्ट वगैरह के जो आर्टिकल्स हैं वो इजीली नहीं मिलते थे अगर सब्सक्रिप्शन नहीं हुआ तो, तो उसको हम लोग कलेक्ट करके उसको दिल्ली, जो दिल्ली में आपका निस केयर है वहाँ पे जाके हम लोग जो literature survey है वो करते थे। तो ये बहुत ही टाइम कंज्यूमिंग प्रोसेस था उस समय के लिए। तो उसको करने के बाद आप उसके हिस्ट्री को एक तरीके से डिफाइन कीजिए, अरेंज कीजिए एक ऑर्डर पे, ठीक है, लोअर टू हायर, मतलब 2020 से 25 को, या फिर 2000, 2000 से 1 2 3 4 ऐसे करते हुए आप जाइए लोअर टू हायर, ठीक है। नेक्स्ट हमारा स्टेप्स हैं highlighted the key findings only which related to your study. आप हर आर्टिकल्स में जरूरी नहीं है कि आपके काम का पूरा आर्टिकल्स हो। अगर आपको किसी ड्रग का डोज देखना है तो केवल डोजिंग पार्ट उसका, उसका जो मेथोडोलॉजी पार्ट्स हैं वही इंपॉर्टेंट है। किसी आपके ड्रग का मोड ऑफ एक्शन देखना है तो वही पार्ट इंपॉर्टेंट है। किसी ड्रग के आपके थ्योरीज देखना है तो वो पार्ट इंपॉर्टेंट है। तो जिस पार्ट आपका आपके लिए इंपॉर्टेंट है उस पार्ट को ही आप हाईलाइटेड कीजिए और वही पार्ट को, वही की फाइंडिंग्स को अपने literature review पे मेंशन कीजिए।
Then use the research article rather than the review articles. ठीक है, रिव्यू आर्टिकल्स एक तरीके से बहुत सारे रिसर्च आर्टिकल्स के ही संग्रह हैं एक तरीके से। ठीक है, तो आप जब आप अपना literature review कर रहे होते हैं तो आप लिटरेचर जो रिव्यू आर्टिकल्स हैं उसकी जगह पे जो रिसर्च आर्टिकल्स हैं उन ऑथर्स के जो फाइंडिंग्स हैं उसको हाईलाइट करोगे तो अच्छा रहेगा। रिव्यू आर्टिकल्स केवल जनरल थ्योरीज हैं, मैकेनिज्म है, उसके लिए ठीक है, बट जो स्पेसिफिक फाइंडिंग्स वगैरह है ना वो आपको रिसर्च आर्टिकल्स में ही मिलेंगे और उसको ही आपको रेफरेंसिंग करना है तो बेहतर होता है। नेक्स्ट हमारा है always prefer high quality articles. हमेशा जो अच्छे जर्नल्स हैं, जिन जर्नल्स के इम्पैक्ट फैक्टर अच्छे होते हैं, जो खासकर विली हैं, बेंथम साइंस हैं, आपके स्प्रिंजर हैं, आपके एल्सवेयर हैं, इनके जो जर्नल्स होते हैं ना, उन जर्नल्स को प्रीफर कीजिए तो आपके जो उसमें जो फाइंडिंग्स की जो रियलिटी है वो अच्छी होती है, वो एक तरीके से विश्वसनीय होती है जनरल और लोकल आर्टिकल्स के बदले में। कोई भी आर्टिकल्स अगर इंडियन है, सारे इंडियन तो नहीं, जो कुछ इंडियंस आर्टिकल्स हैं जो कि पेड जर्नल्स होते हैं जो आप इजीली पेड करके पब्लिश कर सकते हैं, बहुत सारे आर्टिकल्स या बहुत जिनका जो रिव्यू प्रोसेस है उतना स्ट्रांग नहीं होता है, तो उनके उनके जगह पे आप जो अच्छे इंडेक्स्ड जर्नल हैं, आपके स्कोपस इंडेक्स्ड हों, web science web of science indexed हों, या फिर आप जो एस सी आई इंडेक्स्ड हों, उन जर्नल्स को प्रीफर कीजिए तो बेहतर आपको फाइंडिंग्स मिलेंगी। तो एक इंपॉर्टेंट consideration है जो हम literature review के लिए करते हैं। तो पहले हम बात करते हैं किस तरीके से literature review को हम लिखते हैं या हम किस तरीके से शुरुआत किए थे। जैसे कि ये देखिए, जब मैं अपने पीएचडी जब या कर रहा था तो मैंने हर एक सेक्शंस के लिए अलग-अलग फोल्डर बनाया था। इन हर एक फोल्डर पे इसी कैटेगरी के ही आपके आर्टिकल्स मिलेंगे, तो उस तरीके से आप ऑर्गेनाइज कर सकते हैं अपने आर्टिकल्स को। जैसे कि बात करें मॉडल्स हैं, तो ये जितने पेपर्स हैं ना वो केवल मॉडल्स के हैं, टू के वन सी मॉडल्स के हैं, एंजियोटेंसिन टू मॉडल्स के हैं, ठीक है। तो ये सब मॉडल्स के पेपर हैं और मैंने हर एक आर्टिकल्स को देखेंगे अगर गौर से तो मैंने जो है आपका एक सेकेंड लार्ज कर लेता हूँ मैं, देखेंगे तो मैंने मैक्सिमम आर्टिकल्स जो काम किया है मेरे, उसमें मैंने साइंटिस्ट के नेम और ईयर के बेस पे उसको आ, आपका रीनेम किया है। प्लस इस आर्टिकल में देखिए यहाँ पे डोका, मतलब डोका साल्ट के थ्रू जो हाइपरटेंशन इंड्यूस हुआ है उसका ये आ, आपका इंडिकेट कर रहा है, ठीक है। तो हर एक जैसे कि आपका फ्रुक्टोज और रास के बीच में एसोसिएशन है, ठीक है, ये आपका जो फ्रुक्टोज और हाइपरटेंशन के बीच में एसोसिएशन है। तो एक की पॉइंट्स जो है जो मेरे को चाहिए वो मैंने उसको रीनेम तरीके से किया था। इस तरीके से आप अपने आर्टिकल्स को अरेंज कर सकते हैं, ठीक है, अलग कैटेगरी वाइज। अब जब हम लोग literature review लिखते वगैरह हैं, आपके एम फार्म थीसिस में हो या सॉरी पीजी थीसिस में हो या पीएचडी थीसिस में हो, तो बहुत सारे उसके पैटर्न होते हैं अलग यूनिवर्सिटी के हिसाब से। तो जैसे हम एम फार्म की बात करूँ मैं, तो एम फार्म पे हम लोग सिंपल जैसे कि आप लोग भी लिखते होंगे इस तरीके से literature review, और जस्ट हम ऑथर का ऑथर्स, ठीक है, और ईयर और आपके जो उसके एब्स्ट्रैक्ट का जो की फाइंडिंग्स है उसको हम लोग लिख देते थे। तो ये आपका अल्फाबेटिकली जो होता है होते हैं ए से लेकर जेड तक, वो उस तरीके से भी करते हैं कई लोग। कई लोग जो हैं क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर पे हायर टू लोअर या लोअर टू हायर आप कर सकते हैं। जैसे कि हमने यहाँ पे मैंने एम फार्म पे आपका लोअर टू हायर किया था, जब कि एम फार्म मेरा 2010 से स्टार्ट हो गया था तो उस समय जो है मैं 2007 के आर्टिकल से स्टार्ट किया था, तो ये इसके आर्टिकल्स हैं, फिर थ्री के आर्टिकल्स, तो इस तरीके से मैंने अरेंज किया हुआ है, ठीक है। तो ये रेंडमली भी है कई बार, क्योंकि उसमें हम लोग को उतने गाइडेंस नहीं थी, उतनी नॉलेज नहीं थी, तो आप उस तरीके से कीजिए, बट ये भी सही नहीं है। उसके बाद जब हम लोग पीएचडी करना शुरू किए तो उसमें बहुत सारी चीज़ें हमने अपने इम्प्रूव किया और हमारे गाइड से हमने हेल्प से बहुत सारी चीज़ें सीखा। और ये हमारा मेरे पीएचडी का है जो, जो कि 2018 पे मैंने सबमिट किया था, तो इसका डेट है, ईयर है। तो इस literature review में मैंने आपका एक कंप्लीट बताया कि मैंने literature review कैसे किया, ठीक है, कौन कौन से हमारा डाटाबेस हमने यूज़ किया, पबमेड, स्कोपस, गूगल स्कॉलर वगैरह, ठीक है, कौन कौन से कीवर्ड्स हमने यूज़ किया इस literature review के दौरान, ठीक है, तो ये सब। उसके अलावा कौन कौन से आर्टिकल्स हमने प्रेफर प्रेफर किए, हमने review article, search article, case reports prefer किए। उसके अलावा फिर हम ये जो रिव्यू आर्टिकल करने के बाद हमको जो मेन इसमें मिला, हमको मिला हाइपरटेंशन और कैटरेक्ट के बीच में जो एसोसिएशन है वो हमको मिला, और, और उसके बेस पे हमने दो ड्रग सेलेक्ट किए, एआरबी और मेसेंटोरेट, इसके बारे में मिला। तो जनरली मेरे टॉपिक के हिसाब से तीन मेजर कैटेगरी हैं। एक है हमारा हाइपरटेंशन एंड कैटरेक्ट फॉर्मेशन। तो जो भी मैंने आर्टिकल्स उनसे पढ़ा उसको मैं एक थ्योरी के रूप में, एक कहानी के रूप में मैंने उसको एक तरीके से एक्सप्लेन किया है वर्ड में, ठीक है। जो भी मेरे को फाइंडिंग्स मिली स्टेप बाय स्टेप, हाइपरटेंशन हो, कैटरेक्ट हो, इनसे लेकर एक लिंक करते हुए चीज़ों को, ठीक है। उसके बाद जो टेबल नंबर में टेबल दिया है, जो हम लोग एक्चुअल में आपके जो प्रेजेंटेशन होते हैं उसमें जो प्रेजेंट करते हैं literature review, तो ये इस तरीके से करते हैं कई लोग, तो ये बेहतर होता है। एक तो कैटेगरी वाइज, तो इसमें कैटेगरी फर्स्ट था हमारा literature concerning hypertension associated cataract formation. तो इसमें मैंने स्टेप बाय स्टेप जो है मैंने ईयर वाइज देखे यहाँ पे अठारह अठारह फिर सोलह चौदह चौदह, तो इस तरीके से ये आपके ऑथर लिटरेचर के डिटेल्स हैं और ये हमारे की फाइंडिंग्स हैं। तो ये मैंने स्टेप बाय स्टेप उस पर आपका मेंशन किया हुआ है, जितने भी लिटरेचर्स जो रिलेवेंट है, जो इंपॉर्टेंट है, वो मैंने इसमें आपके डिस्कस किया हुआ है, ठीक है। फिर आपके सेकंड कैटेगरी है एंजियोटेंसिन रिसेप्टर ब्लॉकर्स, तो उसके जो भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स थे, थ्योरी थे, मैकेनिज्म थे और क्या उसका प्रोबेबिलिटी हो सकता है हमारे रिसर्च में, आउटकम हो सकते हैं, क्यों मैंने लिया, क्या उसका रेशनल्स हैं, ये सब कुछ मैंने थ्योरी थ्योरी में एक्सप्लेन किया है इन सारे लिटरेचर्स को पढ़ के जो मैंने रेफरेंस में किया हुआ है। फिर उसी प्रकार से इसका भी मैंने टेबल जो है मैंने दिया है। तो ये कंप्लीट रिव्यू लिटरेचर करने के बाद एक जो मेरा हाइपोथेसिस मैंने जनरेट किया वो इस तरीके से हमने कर लिया। तो ये एक तरीके से फ्रेम आउट है कैसे हम लिखते हैं, ठीक है। तो हर एक मैंने लिखा है उसके हिसाब से, तो इस तरीके से आप लिख सकते हैं अपने आपके आ, किसको, literature review को। अब मेन आते हैं कि ai tools का कैसे हम यूज करेंगे।
ठीक, तो टॉपिक हमारा है main AI tools for literature review. तो ये इंपॉर्टेंट है। जैसे कि आप देख सकते हैं जो AI tools के नाम हैं आपके R discovery, AI dimensions, scispace, Elicit, semantic scholar या consensus. तो ये कुछ AI tools हैं जो कि बहुत इफेक्टिव वे पे, इजी वे पे literature review आपको करके देते हैं। प्लस आपको इजी वे पे आपको ढूंढना भी इजी होता है। जनरली हम गूगल पे, गूगल स्कॉलर पे, साइंस डायरेक्ट पे, पबमेड पे सर्च करते हैं। उनके अलावा AI tools का यूज़ कीजिए तो AI tools आपको बहुत हेल्प करेगा आपके literature survey में भी, लिटरेचर सर्च करने में भी और literature review लिखते कैसे हैं उसमें भी। तो बात करते हैं वन बाय वन सारे AI tools के बारे में। कुछ हमने ऑलरेडी बात कर चुके हैं पिछले वीडियो पे और कुछ हम आज बात करने वाले हैं। तो चलिए हम देखते हैं AI tools के बारे में, जिसके लिए आप इस वीडियो को देख रहे हैं। तो फर्स्ट अब अपना जो गूगल पेज है वो ओपन कर लीजिए, क्योंकि ये एक तरीके से ऑनलाइन है सारे के सारे टूल्स, क्योंकि हम ऑनलाइन ही करेंगे, जाहिर सी बात है। ऑफलाइन करना हो तो आप लाइब्रेरी में जाइए, लाइब्रेरी से आप जो बुक्स इशू कीजिए, अपना जर्नल्स इशू कीजिए और पढ़िए, जो पुराने ज़माने पे हम लोग करते थे या अभी भी लोग करते हैं और बेहतर तरीका होता है। देखिए जितने भी AI tools आ रहे हैं, एडवांसमेंट हो रही हैं, उतनी ही अगर आप उन पे डिपेंडेंट रहेंगे तो आपके जो रिसर्च स्किल्स हैं वो कम होते जाएंगी। याद रखिए, टेक्नोलॉजी हमेशा अपने लाइफ को इजी करने के लिए होता है, आपके स्किल्स को इम्प्रूव करने के लिए होता है, कंप्लीट उन पे उस पर डिपेंडेंट होने के लिए नहीं होता है। टेक्नोलॉजी जितना आपके लिए अच्छा है उतना ही डेंजर है, ये आप हमेशा बात को याद रखिए। तो आपको स्किल्स सुधारना है तो आप खुद मेहनत कीजिए। तो फर्स्ट हम बात करते हैं जो मोस्ट इंपॉर्टेंट AI tools हैं, जिस क्योंकि मैं सारे AI tools को यूज़ कर चुका हूं, तो जो इंपॉर्टेंट है उसको पहले मैं बात करूंगा। तो फर्स्ट हमारा है scispace. तो ये आप scispace AI type कीजिएगा तो आपको ये हमारा जो फर्स्ट लिंक है वो मिल जाएगा। आप इसको क्लिक कीजिए। क्लिक करने के बाद आपका एक वेब पेज खुल जाएगा। तो अभी ये जो आ, साइट है वो आपके type set dot I O पे चल रहा है। तो आप इसको जस्ट क्लिक कर लीजिए। क्लिक करने के बाद आप इसमें लॉगिन्स कर लीजिएगा, है ना। लॉगिन्स का पेज खुलेगा तो लॉगिन आप इजीली जो है गूगल आपका जो आईडी होगा जीमेल के थ्रू कर सकते हैं, तो उसमें कोई दिक्कत नहीं है। अब इसमें देखिए, इसमें आपके चार आप देख पा रहे होंगे डिटेल में। अगर मैं थोड़ा उसको थोड़ा सा जूम आउट कर लेता हूं ताकि आपको अच्छे से दिख सके। देखिए, अब इसमें आप देख सकते हैं कि इस जो AI tools हैं उसमें जो है हम literature review कर सकते हैं, किसी भी पीडीएफ से आप क्वेश्चन पूछ सकते हैं, डेटा को एक्सट्रैक्ट कर सकते हैं और पैराफ्रेज कर सकते हैं, मतलब लैंग्वेज चेंज कर सकते हैं, इजीली वे पे कर सकते हैं। तो सबके बारे में बात करूंगा क्योंकि यही आपका इंपॉर्टेंट है, जितने भी AI tools हैं ये आपका इंपॉर्टेंट होने वाला है। अब देखिए सपोज इसमें आ, कुछ आपको टॉपिक को सर्च करना है, जैसे कि मैंने वहाँ पे अपने जो मैनुअली हमने किया था हाइपरटेंशन एसोसिएटेड कैटरेक्ट फॉर्मेशन का, तो ये how hypertension enhance the risk of cataract development. Just आप जो क्वेश्चंस हैं उसको आप टाइप कीजिए, आपको चाहिए क्या, हमने यहाँ पे टाइप कर दिया, हमारा कैटेगरी जो वन था। तो अब ये जो हैं जो इम्पोर्टेंट फाइव पेपर हैं, उस फाइव पेपर का जो टेक्स्ट है वो टेक्स्ट आपको लिख के दे दिया। ये hypertension has been identified as a significant risk factor for cataract development. तो जो भी आपका literature review करके जो हम लिखते हैं ना टेक्स्ट में, वो आपको स्पेसिफिक रेफरेंस करके आपको दे दिया, ठीक है। जो आपके जब आप रिव्यू आर्टिकल लिखेंगे तो उसमें ये काम आ सकता है, ठीक है। बट याद रखिए आप कंप्लीट एआई पे डिपेंड नहीं करेंगे, आप उसको क्रॉस वेरीफाई जरूर करेंगे। अब देखिए यहाँ पे जो मेन है, आप इस थोड़ा सा देखेंगे कि देखिए ये आपका पेपर्स हैं और ये इसके इंसाइट्स हैं, जो की पॉइंट्स हैं ना वो हैं, ये कंक्लूजन पॉइंट है। अब ये तो मैंने एक्स्ट्रा मैंने जो है आप बनाया बताया है। आप अलग-अलग जो कॉलम्स होते हैं ना, वो कॉलम्स भी आप जैसे कि देखेंगे यहाँ पे, आप यहाँ पे जो जाएंगे देखिए यहाँ पे क्रिएट ए न्यू कॉलम, तो इस कॉलम एरिया पे जाएंगे ना तो यहाँ पे आप summarised abstract, results, summarise method use, literature survey, limitation, ठीक है, कंट्रीब्यूशन, तो ये सारे जो ऑब्जेक्टिव्स क्या, रिसर्च गैप क्या है, तो उनको भी आप कॉलम बना सकते हैं। तो आपको चाहिए क्या, आपको उससे की फाइंडिंग्स चाहिए, कंक्लूजन चाहिए, तो आप इजीली बना सकते हैं। जैसे कि मैं यहाँ पे बात कर रहा हूँ रिसर्च गैप का, तो यहाँ पे क्लिक किया तो रिसर्च गैप का अपने आप एक टेबल बन गया, और जो भी इस आर्टिकल्स में रिसर्च गैप होंगे, lack of focus on the dyslipidemia as a risk factor, तो ये इसके लिमिटेशन है, रिसर्च गैप है। तो ये आर्टिकल्स हैं और ये उनके की फाइंडिंग्स, ठीक है, रिसर्च गैप की फाइंडिंग्स जो हैं आपको इजी मिल जाते हैं, ठीक, क्लियर है। तो इस तरीके से आप कंप्लीटली आपको जमा के दे देगा विथ लिटरेचर। और अब यहीं से भी आप डायरेक्टली जो है, जैसे कि हमने ये पेपर है, हमने इसको ओपन किया, यहाँ से हम ओपन कर सकते हैं डायरेक्टली लिटरेचर को, देखिए मिल गया आपको पेपर। अब ये पेपर्स जो हैं, अब देखिए यहाँ पे एक्सप्लेन एब्स्ट्रैक्ट इन टू लाइंस, आप यहाँ से जो है इस पेपर के जो मेथड्स वगैरह हैं उसको भी डायरेक्टली यहीं से ले सकते हैं, ठीक है, इसके जो साइटेशंस हैं वो ले, ले सकते हैं। चाहे तो आप अब यहाँ से जो ये आपका जो आर्टिकल्स हैं तो उस आर्टिकल्स का डीवाई जाइए, क्लिक कीजिए, तो आपको फिर डायरेक्टली वो उस आर्टिकल पे ले जाएगा और उसको आप डाउनलोड कर सकते हैं इजी वे पे, ठीक है। तो ये इसका यूज़ है। सेकेंड यूज़ क्या होगा, चलिए इसको होम में आते हैं। होम में जैसे कि हम आएंगे, होम में आने के बाद यहाँ पे आस्क क्वेश्चन ऑन पीडीएफ, तो ये आपका यहाँ पे जस्ट आप कोई भी जो पीडीएफ आप literature survey करना चाह रहे हैं, पेपर को पढ़ना चाह रहे हैं, तो ये एक तरीके से जो ai tools हैं वो आपके लिए पेपर को रीड कर देगा। पहले आप कंप्लीट पेपर को रीड करते थे कि आपको क्या ढूंढना है, वो ढूंढ ढूंढ ढूंढते हैं उसको उसको मैनुअली, तो ये भी आपको करके दे देगा। जस्ट आप इस पीडीएफ को अपलोड कीजिए, जैसे मैंने पीडीएफ ने अपलोड कर दिया, ठीक है, ये चलिए मैंने ये पीडीएफ अपलोड कर दिया और यहाँ पे मैंने अपलोड करने के बाद ये इसको अपलोड करके उसको एनालाइज करेगा। एनालाइज करने के बाद अब देखिए ये हो गया कंप्लीट। अब यहाँ पे जो है एक्सप्लेन मैथ्स एंड टेबल, अब यहाँ पे जो है आप पूरा पढ़ने के बाद आप इससे क्वेश्चन पूछ सकते हैं कि explain abstract, papers, limitation, data used, future work, method used या कुछ भी, ठीक है। या फिर देखिए यहाँ पे सिंपल लिख सकते हैं फाइंड रिलेटेड पेपर्स, या फिर हम बात करते हैं सिंपल लिख देते हैं कंक्लूजन। हम यहाँ पे इंटर कर देंगे तो ये जिस पेपर का जो भी कंक्लूजन पार्ट है ना, उस कंक्लूजन पार्ट को ये आपको बताएगा कि olmesartan as angiotensin receptor blocker has been found to inhibit the progression of cataract formation in cadmium chloride induced hypertension animal model. ये पेपर मेरा ही पेपर है। तो ये आपको जो मेन फाइंडिंग्स है ना, जो कंक्लूसिव स्टेटमेंट है वो आपको लिख के दे देगा। उसके अलावा उससे रिलेटेड क्वेश्चंस है ना, how does, तो कैसे मतलब मैकेनिज्म क्या होगा वो भी आप इस तरीके इसके थ्रू ही देख सकते हैं, ठीक है, कि ये इसका बेसिक जो पाथवे है। अब इसके रेफरेंस कौन सा हमने ये वाला पाथवे लिया है, कोई और होगा तो ये दूसरा जो पेपर होगा वो हमने ले सकते हैं। तो ये आपको रेफरेंस भी दे देगा करके, क्वेश्चंस भी आपके जो भी क्वेश्चंस होंगे ना इस पेपर से लेकर वो आपको ये एक्सप्लेन कर देगा। सेम इस पे आप जो पैराफ्रेसिंग है, पैराफ्रेसिंग है वो भी कर सकते हैं। कोई भी आप जैसे कि जैसे मान लेते हैं ये मैंने ले लिया, ये जो मैंने सेंटेंस मैंने उठाया, अब इस सेंटेंस को मैंने कॉपी किया और इसका लैंग्वेज मेरे को चेंज करना है, तो जस्ट आप यहाँ पे पेस्ट कर दीजिए और यहाँ पैराफ्रेस क्लिक क्लिक कर देंगे तो ये आपको पैराफ्रेस करके भी दे देगा, इजी तरीके से सेंटेंस को चेंज कर देगा। तो ये बहुत ही अच्छा ai tools है, याद लिखिए scispace, जरूर इसको आप यूज़ कीजिए, ठीक है। चलिए तो हम इसमें कंपेयर भी कर सकते हैं इन सब का। तो literature review में जैसे कि हमने अभी टॉपिक किया था, उसी टॉपिक को हम सारे उस पर जाके करने वाले हैं, ठीक है। तो ये हमने अभी जो पेपर टॉपिक है वही टॉपिक को हम हम लोग हर एआई में यूज़ करेंगे। दो एआई मेन है इस जैसा, बाकी एआई केवल आपके literature review के लिए है। तो नेक्स्ट हमारा है elicit AI.
Elicit AI पे जाइए, ये भी लगभग सिमिलर काम करता है scispace जैसा ही। जस्ट इसमें क्वेश्चंस पूछिए, जो हमने क्वेश्चंस यहाँ पूछा था उसी क्वेश्चंस को आप यहाँ पे आप करके इंटर कर दीजिए। सारे जो एआई ऐप्स हैं उसमें आपको लॉगिन करना पड़ेगा पहले, तो आप लॉगिन सेटअप फ्रीली है, जीमेल के थ्रू हो जाता है, उसको आप सेटअप कर लीजिएगा। तो सेम ये भी जो समरी है उस, इस टॉपिक से लेकर, तो उसको ये कंप्लीट समराइज कर दिया। समराइज करने के बाद देखिए ये सेम आपका जो भी पेपर्स हैं, पेपर के लिस्ट आ गया, पीडीएफ आ जाएगा। उसके अलावा फिल्टर भी हैं कि आपके यहाँ पे जब देखेंगे ना इन, इस, इन, इनके जो आपके है ना, उसमें देखिए यहाँ पीडीएफ का ऑप्शन भी है, ओपन सेस है, तो वही आपके आर्टिकल खोलेंगे जो पीडीएफ मिलेगा। तो ये सब कुछ इसमें आपको इजी वे पे करके दे देता है। आप जाके जरूर चेकआउट कीजिए तो आपको ये मजा आएगा सीखने में। आप खुद जाके साइट पे जाइए और सीखिए एक बार। सेम एक समरी है, उसके अलावा जो भी आपका मेन फाइंडिंग्स क्लिक करेंगे तो ये मेन फाइंडिंग्स के टेबल बना देगा, ये आपके मेन फाइंडिंग्स हैं इस आर्टिकल्स के, ठीक है। तो ये आपको मिल जाएगा। जैसे कि ये मेरा ही पेपर है, आप इस पर जाएंगे, क्लिक करेंगे, क्लिक करेंगे तो ये आपका पेपर जो है खुल जाएगा कंप्लीट। और इसके से फिर आप जो है डीवाई के थ्रू, आपका ये semantic scholar के थ्रू, आप सब कुछ इसमें इंटरलिंक है। अब semantic scholar भी एक तरीके से हमारा ai tools हैं, क्लिक कीजिए तो semantic scholar भी हमारा है, वो semantic scholar में भी आप जाएंगे ना तो उसमें भी आप सर्च कर सकते हैं इजी वे पे, जो भी आपका आर्टिकल्स के फाइंडिंग्स ना मिल जाएगा, ठीक है। ये हो गया सेकंड ai tools. Third हम यूज़ कर सकते हैं कॉन्सेन, कॉन्सेनस क्या है, सॉरी सॉरी हाँ ये है हमारा consensus. ये भी एक तरीके से एआई पावर टूल ही है। यहाँ पे भी लॉगिन मैंने किया नहीं है, जस्ट आप सेम क्वेश्चंस को यहाँ पे टाइप कर लीजिए और यहाँ पे सर्च कीजिए, तो ये भी उसी तरीके से करके देगा। बट अब हर का अलग अलग चीज़ें हैं, तो ये केवल आपके आर्टिकल्स, देखिए ये केवल आर्टिकल्स ही बताएगा कि इस, इस से जो इस टॉपिक से ये, ये आर्टिकल्स हैं करके, ये आपको उस जैसा बना के नहीं देगा। और इससे आप डायरेक्टली साइटेशन का जो आपका इन नोट वाला है ना वो भी कर सकते हैं। और बहुत सारे इसमें फीचर्स आते हैं इन ai tools में, कई बार देखेंगे आप, जैसे कि यहाँ मैं कई बार देख रहा था कि ये आपके साइटेशन जनरेटर भी हैं, है ना। आपको किसी भी जो आर्टिकल्स हैं, जैसे कि ये आर्टिकल्स हैं मान लेते हैं, यहाँ पे आप इस आर्टिकल्स का डीवाई क्लिक कीजिए, कॉपी, कॉपी कर लेते हैं डीवाई को इस आर्टिकल के मान ले, मान लो, और यहाँ पे जो जनरल आर्टिकल्स हैं यहाँ पे आप क्लिक करेंगे और सर्च करेंगे। सर्च करने के बाद ये आ गया और इसको साइट कर, कर दीजिए, तो ये साइट जो है अपने आप फॉर्मेट करके भी दे देगा और यहाँ से आप डाउनलोड भी कर सकते हैं, ठीक है। तो ये बहुत सारे हेल्प करते हैं ai tools, ठीक। तो ये हो गया हमारा थर्ड हो गया। एआई डायमेंशन हमने ऑलरेडी यूज़ कर चुके हैं, कर चुके हैं हम। ये एक तरीके से एआई डायमेंशंस जो हैं आपके चैट जीपीटी का आ, पार्ट है, चैट जीपीटी के पार्ट से यूज़ होता है ये। तो इसमें आप लॉगिन पहले कर लीजिए। लॉगिन करने के बाद आप ठीक यहाँ से डायरेक्टली आप सर्च कर सकते हैं लिटरेचर लिटरेचर्स को, या फिर ये ऐप में जाइए, ऐप में आपका डायमेंशन सर्च जीपीटी है, तो इसके थ्रू भी आप जो है डायरेक्टली क्वेश्चन आप पूछ सकते हैं। जैसे कि यहाँ पे कॉन्सेंसस का भी चैट जीपीटी है, dimensions का भी है, तो आप जस्ट जो भी क्वेश्चंस हैं वो आप यहाँ पे सर्च करेंगे, आपके जो भी रिगार्डिंग है। जैसे कि हम लोग अभी सर्च कर रहे थे कौन सा, हम लोग इस पे जाते हैं ना, इस पे आपको जो हम लोग मेन अभी हम लोग सर्च क्वेश्चन सर्च कर रहे थे ना, ये चलिए हम इसको कॉपी कर लेते हैं, ये क्वेश्चंस को, इसी क्वेश्चंस को हम लोग आपके इस जो ए आई dimensions हैं इस पर पेस्ट करेंगे। एक सेकंड, कॉपी नहीं हुआ है। तो ये भी एक तरीके से आपके जो भी लिटरेचर्स होंगे उसके रिगार्डिंग वो आपको लिटरेचर फाइंडिंग में इजी हेल्प करेगा। तो ये हमारा क्वेश्चंस हैं, ये हमारा उसको उसके जो आपका सर्वर होगा उससे ये लिंक कर रहा है, और लिंक के थ्रू फिर उसके बाद जो भी स्टडीज इसको मिलेंगे वो एक टेक्स्ट फॉर्म पे देगा। देखिए ये साइंटिस्ट हैं और ये उसका इनसाइड रोल क्या है उसका, उसको ये हाईलाइट करके दे रहा है, ठीक है। बट जो scispace और Elicit है ना, वो आपको अच्छे तरीके से अरेंज करके देते हैं, जो कि आप अपने प्रेजेंटेशन में यूज करते हैं ना उस तरीके से। यहाँ पे आपको कुछ चीज़ें मैनुअली करना पड़ेगा, आपको आपको उसमें हेल्प करना पड़ेगा। ये आपको लिटरेचर फाइंड करने के लिए हेल्प कर रहा है और पढ़ने के लिए, ठीक है। आपको कैसे अरेंज करते हैं वो खुद अरेंज करके दे रहा है, तो उसी को आप कॉपी कीजिए और पेस्ट कीजिए और फिर उसको एक बार वेरीफाई जरूर कर लीजिए और अपने लैंग्वेज में उसको लिखने की कोशिश कीजिए, ये ज़रूरी है। अपना लैंग्वेज में लिखो, आपके राइटिंग स्किल्स भी इम्प्रूव होगी। आप इन एआई के भरोसे ही मत रहिए। यहाँ पे मैं स्टॉप कर दे रहा हूँ, ठीक है। और सेम हमारा semantic scholar है, semantic scholar को आप जाएंगे टूल्स में और यहाँ पे आप सर्च कर सकते हैं, सेम टॉपिक टाइप कीजिए, जो भी है आपका कीवर्ड्स वगैरह, अपने कीवर्ड्स को सर्च कीजिए। सर्च करने के बाद ये आपको बहुत सारे आर्टिकल्स ढूंढ के देगा, अच्छे अच्छे जर्नल्स के देगा, विथ पीडीएफ देगा। तो इस तरीके से आप इन ai tools पे काम कर सकते हैं और अपने राइटिंग स्किल्स को, अपने रिसर्च स्किल को इम्प्रूव कर सकते हैं।
ठीक है। तो अगर वीडियो को आप आपको अच्छा लगा, आपको कुछ हेल्प हुआ आपकी रिसर्च जर्नी में, तो ज़रूर सपोर्ट कीजिए, लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड से शेयर कीजिए, कमेंट्स कीजिए, फीडबैक दीजिए, ताकि मैं इसी तरीके से वीडियो और आपके लिए लाता रहूं। So thank you, keep watching.